अगर आपको भी कुछ इस प्रकार से Kali Maa special video edit करना है तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। शंकर भगवान की जगह पर आप अपना खुद का भी फोटो लगा सकते हैं। तो चलिए अब इसका एडिटिंग सीख लेते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए अब आपको ले चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर। एडिटिंग करने के लिए आपके पास Capcut App होना चाहिए। Capcut App को इंडिया में चलाने के लिए आपके पास कोई सा भी एक वीपीएन होना चाहिए। तो मेरे पास है सुपर वीपीएन, चलिए ओपन करके कनेक्टेड कर लेते हैं। कनेक्टेड हो जाने के बाद उसके बाद Capcut App को ओपन कीजिएगा, प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके फोटो पे क्लिक कीजिएगा। इसमें हम जो भी फोटो ऐड करेंगे वो सारा आपको नीचे देखने को मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप अलग फोटो डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले काली माँ का जो फोटो है उसको हम यहाँ पर ऐड कर लेते हैं, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। उसके बाद सबसे पहले इसका फ्रेम देख लीजिएगा, नीचे से आगे चलिएगा, एस्पेक्ट रेशियो पे क्लिक करके नौ बाई सोलह पे क्लिक कीजिएगा, डन पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद फोटो पे क्लिक करके इसको आप कुछ इस प्रकार से थोड़ा ज्यादा जूम कीजिएगा, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। तो हम कुछ इस प्रकार से इतना जूम कर लेते हैं। उसके बाद हम इस साइड आ जाएंगे, यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान लगा करके देखिएगा। सबसे पहले लास्ट में वाटर मार्क आएगा, इसको आप डिलीट कीजिएगा। स्टार्टिंग में आकर के एड ऑडियो पे क्लिक कीजिएगा, एक्सट्रैक्टेड पे क्लिक करके साउंड वाला जो वीडियो क्लिप है लिंक दे देंगे नीचे, वहां से आप डाउनलोड करके साउंड वाले वीडियो को ऐड कीजिएगा। एक्सट्रैक्ट ऑडियो पे क्लिक करके साउंड को बाहर कर लीजिएगा कुछ इस प्रकार से। उसके बाद फोटो पे क्लिक करके इसको आप इक्वल साइज में कर लीजिएगा, जितना बड़ा आपका ऑडियो का साइज है, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। जो भी फालतू भाग होगा उसको आप डिलीट कर लीजिएगा। उसके बाद आप इसके स्टार्टिंग में आ जाइएगा, फोटो पे क्लिक करके की फ्रेम पे क्लिक कीजिएगा, नीचे से आप आगे की तरफ चलिएगा, प्ले करके सुन लीजिएगा गाना को। चलिए सुनाते हैं। तो इसमें जो लिरिक्स है जय माँ काली, तो जहां पर काली आता है ना वहां पर आकर के रुक जाइएगा, प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके अपने काली माँ को कुछ इस प्रकार से आगे की तरफ कर दीजिएगा, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। उसके बाद इसके एंड पॉइंट पे आ जाइएगा, सबसे लास्ट में प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके इनको कुछ इस प्रकार से जूम कर दीजिएगा। तो हम कुछ इस प्रकार से इतना कर लेते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। उसके बाद इसके आप स्टार्टिंग में आ जाइएगा, बैक वाला आइकन पे क्लिक करके इफेक्ट पे क्लिक कीजिएगा, बॉडी इफेक्ट पे क्लिक करके इसमें मुझे आंख में लाइटिंग इफेक्ट अप्लाई करना है। करने के लिए आप आगे चलिएगा, आगे आपको देखने को मिल जाएगा सुपर पावर, इसको आप ओपन कीजिएगा, लाइटिंग आईज वाला जो इफेक्ट है इसको आप अप्लाई कर दीजिएगा कुछ इस प्रकार से।
यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान लगा करके देखिएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ऑब्जेक्ट, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ से आप ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, उसके बाद डन पे क्लिक कीजिएगा और ये जो लेयर है आप इसको इक्वल साइज में कर दीजिएगा। कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। चलिए आपको प्ले करके दिखा देते हैं। कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा। भाई यहाँ पर प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है, तो इसको आप अच्छे तरीका से देख लीजिएगा। यहाँ पर बिल्कुल अच्छे तरीका से हो चुका है, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। उसके बाद आप इसके स्टार्टिंग में आ जाइएगा, बैक वाला आइकन पे क्लिक करके यहाँ से ओवरले पे क्लिक कीजिएगा, एड ओवरले पे क्लिक करके शंकर भगवान का जो फोटो है उसको मुझे ऐड करना है। अगर अपना खुद का फोटो भी लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं। तो सिंपल फोटो पे क्लिक करके शंकर भगवान का जो फोटो है उसको हम ऐड कर लेते हैं। ऐड वाला बटन पे क्लिक कर देंगे, कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले इनका मुझे बैकग्राउंड रिमूव करना है, तो सिंपल आप आगे चलिएगा। आगे आपको देखने को मिल जाएगा रिमूव बीजी, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। ऑटो रिमूवल पे क्लिक करके ऑटोमेटिक रिमूव कर दीजिएगा। अगर यहाँ पर अच्छे तरीका से रिमूव नहीं होता है, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे हमारा अच्छे तरीका से रिमूव नहीं हो पाया है, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे, तो आपको क्या करना है, सिंपल शंकर भगवान का जो फोटो है यहाँ से आप डिलीट कीजिएगा। चलिए डिलीट कर लेते हैं। इसको आप क्लोज कीजिएगा कुछ इस प्रकार से। गूगल को ओपन करके यहाँ से न्यू टैब को ले लेते हैं। सर्च वाला आइकन पे क्लिक करके आपको सर्च करना है कट आउट, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। एक नंबर पे जो वेबसाइट आएगा इसको आप ओपन कीजिएगा। नीचे देखने को मिल जाएगा इमेज बैकग्राउंड रिमूवल, इसको आप ओपन कीजिएगा। अपलोड इमेज पे क्लिक करके शंकर भगवान का जो फोटो होगा उसको आप ऐड कीजिएगा, या फिर जो भी फोटो आप लगाना चाहते हैं उस फोटो को आप ऐड कर दीजिएगा। तो ये ऑटोमेटिक आपके फोटो से बैकग्राउंड रिमूव करके दे देगा, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। और ये बिल्कुल परफेक्ट तरीका से इरेज करके दे देता है, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। अब इसको मुझे डाउनलोड करना है, डाउनलोड बटन पे क्लिक करके इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए डाउनलोड कर लेते हैं। उसके बाद फिर से हम Capcut App को ओपन कर लेते हैं। एड ओवरले पे क्लिक करके जिस फोटो का अभी आप बैकग्राउंड रिमूव किए उस फोटो को यहाँ से ऐड कर लीजिएगा, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे बिल्कुल परफेक्ट तरीका से यहाँ पर इरेज हो चुका है। अब इसको एडजस्ट कैसे करना है वो आप ध्यान से देखिएगा। सिंपल सबसे पहले इसको हम इक्वल साइज में कर लेते हैं। उसके बाद शंकर भगवान का जो फोटो है वो मुझे मिरर करना है कुछ इस तरफ से। तो सिंपल हम आगे चलेंगे, आगे आपको देखने को मिल जाएगा ट्रांसफॉर्म, इस पर आप क्लिक कीजिएगा, मिरर पे क्लिक करके कुछ इस प्रकार से मिरर कर देते हैं। उसके बाद स्टार्टिंग में आ जाइएगा। यहाँ पर आप देख सकते होंगे कि हम जो लाइटिंग इफेक्ट अप्लाई किए वो शंकर भगवान के आंख में आ चुका है, लेकिन इनमें नहीं चाहिए, मुझे काली माँ के आंख में चाहिए। तो सिंपल शंकर भगवान से हटाने के लिए बैक वाला आइकन पे क्लिक कीजिएगा, नीचे से आगे की तरफ चलिएगा तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा लेयर, लेयर पे क्लिक कीजिएगा। शंकर भगवान का जो फोटो है उस पर आप दबा करके इसको आप स्टार्टिंग में ला करके रख दीजिएगा। उसके बाद डन पे क्लिक कर दीजिएगा। देख लीजिए शंकर भगवान से जो लाइटिंग था वो काली माँ पे चला गया है, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे।
अब मुझे शंकर भगवान का जो फोटो है इसमें मुझे एनिमेशन देना है। देने के लिए आप स्टार्टिंग में आ जाइएगा, फोटो पे क्लिक करके सबसे पहले इनको आप जूम कीजिएगा कुछ इस प्रकार से। तो हम कुछ इतना जूम कर लेते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। हम कुछ इस प्रकार से इतना रहने देते हैं। उसके बाद स्टार्टिंग में आ जाइएगा, प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके फिर से आप प्ले करके देख लीजिएगा कहाँ पर काली आता है, वहां से हमको एनिमेशन देना है। चलिए देख लेते हैं, यहाँ पर आता है। तो यहाँ पर आकर के रुक जाएंगे, प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके शंकर भगवान को कुछ इस प्रकार से इधर कर देंगे और थोड़ा सा छोटा कर देंगे कुछ इस टाइप का। इतना हो जाने के बाद सबसे आप लास्ट में आ जाइएगा एंड पॉइंट पे, प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके कुछ इस प्रकार से कर देते हैं और इनको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा, हम कुछ इस प्रकार से रहने देते हैं। अब मुझे की फ्रेम में थोड़ा सा एनिमेशन देना है, स्मूथ बनाना है। तो सिंपल आप जो की फ्रेम लगाए दो, उसके बीच में आकर के रुक जाइएगा, ग्राफ पे क्लिक करके इसमें आप जो एनिमेशन लगाना चाहते हैं वो आप लगा सकते हैं। Is in to, इसको आप अप्लाई कर दीजिएगा कुछ इस प्रकार से। उसके बाद अगले की फ्रेम के बीच में आ जाइएगा, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे सेम वही एनिमेशन अप्लाई कर देना है is in to, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। चलिए आपको साउंड कम करके आपको दिखा देते हैं किस प्रकार से इसमें एनिमेशन लग चुका है। जैसे कि आप सब देख सकते हो कुछ इस प्रकार से बिल्कुल परफेक्ट तरीका से यहाँ पर बन के तैयार हो चुका है। अब इसमें मुझे थंडर इफेक्ट अप्लाई करना है, बिजली कड़कने वाला। तो हम यहाँ पर साउंड को थोड़ा सा मतलब खोल लेते हैं, ठीक है। उसके बाद प्ले करके देख लेते हैं कहाँ पर मुझे बिजली कड़कने वाला इफेक्ट लगाना है। चलिए प्ले करके देख लेते हैं, यहाँ पर आता है, ठीक है। तो यहाँ पर आकर के रुक जाइएगा, बैक वाला आइकन पे क्लिक कीजिएगा, इफेक्ट पे क्लिक करके वीडियो इफेक्ट पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ से आप आगे चलिएगा, आगे आपको देखने को मिल जाएगा नेचर, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा लाइटिंग, इसको आप अप्लाई कर दीजिएगा जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। उसके बाद डन पे क्लिक कीजिएगा, लाइटिंग वाला जो इफेक्ट है उस पर क्लिक करके ऑब्जेक्ट पे क्लिक कीजिएगा, ऑल वीडियो पे क्लिक कर दीजिएगा, डन पे क्लिक कर दीजिएगा। अब आप प्ले करके देख लीजिएगा कि ये थंडर इफेक्ट कहाँ तक चाहिए। तो मुझे यहाँ तक चाहिए, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे हम यहाँ तक रख लेते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा, कुछ इस प्रकार से कर लेते हैं। लीजिए हमारा वीडियो बन के तैयार हो चुका है। चलिए आपको प्ले करके दिखा देते हैं, कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। वीडियो बन जाने के बाद सेव करने के लिए एक्सपोर्ट पे क्लिक कीजिएगा, आपका वीडियो गैलरी में सेव हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में।